प्रिय I S P C aspirant, मैं Dr Anand Pradikshit हूँ, रिटायर्ड असिस्टेंट कमिश्नर। मैं आज आपको एक बहुत छोटी सी घटना बता रहा हूँ जिससे आप मोटिवेट होंगे और आपको अपने कार्य दिशा मिलेगी। वो घटना ये है कि जब मैं कार चलाना सीख रहा था 1990 में, मैंने मारुति ख़रीदी थी। पहली कार तो मेरी एम्बेसडर थी जिसको मैंने चलाना नहीं सीखा, ड्राइवर से ही चलवाता रहा। लेकिन मारुति बड़ी प्यारी सी छोटी सी गाड़ी थी 800, तो मुझे लगा कि मुझे चलाना सीखना चाहिए। तो एक प्रोफेशनल कार सिखाने वाले से मैंने सीखी। तो वो कार सिखाने वाला जो है उसके पास जो कार थी उस पर वो सिखा रहा था। उस कार में ड्राइवर के पैरों के नीचे क्लच, ब्रेक, एक्सीलरेटर थे और इसी प्रकार से ब्रेक और क्लच सिखाने वाले के पैरों के नीचे भी थे, डबल होते थे। आजकल होते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता। तो वो चलाता था तो खुद कंट्रोल करता था गाड़ी को, मैं स्टीयरिंग संभालता था खाली। मैंने स्टीयरिंग संभालना सीखा क्योंकि मुझे स्कूटर चलाना, साइकिल चलाना, बाइक चलाना भी नहीं आता। तो मैं सड़क पर कभी निकला ही नहीं था, तो मेरे लिए बड़ा कठिन था कार चलाना सीखना। हालांकि फिर तो मैं रेसर कार की तरह कार चलाना सीख गया था। तो मैंने, मैं सीख रहा था, एक महीना हो गया मुझे सीखते हुए। एक दिन वो मुझे नासिरपुर फाटक पर गाजियाबाद में ले गया और वहाँ बहुत भीड़ थी। उस भीड़ में उसने मुझे डाल दिया और उसने कहा कि मैंने अपने पैरों के नीचे जो क्लच और ब्रेक हैं उनका प्रयोग मैं नहीं करूँगा, आपको ही करना है, आपको ही इस भीड़ से पार निकलना है। ट्रेन का फाटक गिरने वाला था, वहाँ पर रेलवे फाटक है, वो गिरने वाला था और मेरे हाथ पांव फूल गए। मुझे लगा मैं कैसे चलाऊंगा, मैं घबरा गया। मैंने कहा मैं कैसे चलाऊंगा, अरे भाई तुम चलाओ, तुम चलाओ, तुम, मैं नहीं चला पाऊंगा, मैं इतना नहीं सीखा हूं। उसने कहा आपके दोनों पैर भगवान की कृपा से सलामत हैं, दोनों हाथ ठीक हैं, हाथों में आपके स्टीयरिंग है, एक हाथ पे आपके जो है गियर है, वो आप गियर थाम सकते हैं, पैरों पे क्लच है, ब्रेक है, एक्सेलरेटर है, तो मैं कौन होता हूं चलाने वाला? चलाने वाले आप हैं, आप ही चलाएंगे। आपके पैरों में भी जान है, दम है। वो तो चला सिखाने वाला मिस्त्री होता है ना, एक मिस्त्री के लेवल का आदमी होता है, तो वो अपनी ही भाषा बोल रहा था कि तुम्हारे पैरों में दम है, चलाओगे तुम, मैं थोड़ी चलाऊंगा। वो मुझे अफसर नहीं मान रहा था कि मैं कोई अफसर हूं कि मैं कौन हूं, वो तो शिष्य मान रहा था, वो गुरु की हैसियत से था। तो उसने मुझे धमका दिया, डांट दिया। उसने कहा पैरों में तुम्हारे दम है कि नहीं है, हाथों में तुम्हारे दम है कि नहीं है, हाथ चलते हैं कि नहीं चलते हैं, पैर चलते हैं कि नहीं चलते हैं, पैर चलाओ, हाथ चलाओ, स्टीयरिंग घुमाओ, क्लच दबाओ, ब्रेक दबाओ जब ज़रूरत हो, सब कुछ आप करना, तुम्हें करना है। आप भी नहीं बोलता था वो, सब कुछ तुम्हें करना है, मुझे थोड़ी करना है, मैं नहीं करूंगा। और उसने धमका के मुझे छोड़ दिया।
अब मैं उस भीड़ में फंस गया, लेकिन मैंने बड़ी तसल्ली से, बड़े धैर्य से कार आराम से निकाल ली, पूरी भीड़ से कहीं गाड़ी टकराई नहीं, कहीं कोई स्क्रैच नहीं आया, कोई खरोंच नहीं आई, और मैं बड़े आराम से उस भीड़ को पार करके निकला, चैन की सांस ली। तब उसने कहा कि देखो कर लिया ना, हो गया ना बड़े आराम से, आज से आप गाड़ी चलाना सीख गए। अब उसने आप शब्द का प्रयोग किया। उसने कहा, मैं अगर आपको धमकाता नहीं तो आप सीखते नहीं। तो कभी कभी गुरु का डांट जो होता है, गुरु की डांट बहुत ज़रूरी होती है, उसका डांटना भी बहुत ज़रूरी होता है। बेटा, आप तैयारी कर रहे हो I S P C S की, और उस तैयारी में आप ये पूछते फिरते हो चारों तरफ कि कैसे करें, कैसे करें, कैसे करें। मैंने तुम्हें फार्मूला बताया S B B N R, पूरा सिलेबस तैयार करो, बैक ईयर पेपर पढ़ो, बुक्स इकट्ठी करो, उन्हें पढ़ो, एस बी बी, और एन फॉर नोट्स बनाओ और are for revision करो। तुम्हें कहीं कुछ ज़रूरत नहीं है, सब कुछ कर सकते हो। ईश्वर ने तुम्हें सब कुछ दिया है, मस्तिष्क दिया है, सबसे बड़ी बात यह। मेरे कई शिष्य हैं जिनके आंखें नहीं हैं, जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं, जो दृष्टिबाधित हैं, आंखों से उन्हें बहुत कम या बिल्कुल नहीं दिखाई देता है, लेकिन वो भी IAS की तैयारी कर रहे हैं और अच्छी तैयारी कर रहे हैं, अच्छे छात्रों में उनकी गिनती है। तो बेटा, आपके पास ईश्वर ने मस्तिष्क दिया है, और जब मस्तिष्क दिया है तो आप सब कुछ कर सकते हैं। बस ये है कि मस्तिष्क को विकृत मत होने दीजिए, मस्तिष्क पर दूसरों को हावी मत होने दीजिए, रिश्तेदारों को, ताने देने वालों को, आपका बुरा चाहने वालों को, आपको उल्टे सीधे उपदेश देने वालों को हावी मत होने दीजिए, यारों दोस्तों को हावी मत होने दीजिए जो आपको पढ़ाई से विचलित करते हैं। क्या अरे यार पढ़ पढ़ के क्या करेगा, बहुत पढ़ लिया तूने, चल थोड़ा घूम आते हैं, चल थोड़ा निकल आते हैं। उस गली में मैंने एक लड़की देखी है, वो मैं उसके चक्कर में घूम रहा हूँ दो दिन से, चल तो तुझे भी दिखाते हैं, बहुत खूबसूरत लड़की है, और तुम छोड़ छाड़ के पढ़ाई उस खूबसूरत लड़की के चक्कर में निकल पड़े। ये वासनाएं जो हैं भड़काने वाले लोग, तुम्हारे दोस्त जो हैं, सो कॉल्ड तुम्हारे मित्र, जो तुम्हारा भला चाहने वाले दिखते हैं, ये तुम्हारा भला चाहने वाले नहीं हैं। तुम्हें शराब के लिए उकसाने वाले, तुम्हें जुए के लिए उकसाने वाले, गलत संगत के लिए उकसाने वाले और तमाम चीज़ें करने वाले, ये सब इनको त्यागो। सबसे बड़ा दुष्ट जो मित्र तुम्हारा है, दुष्ट मित्र मतलब जो है तो मित्र देखने में मित्र लगता है, लेकिन जो बहुत दुष्ट है वो है मोबाइल तुम्हारे लिए। तुम फेसबुक पर कमेंट्स में, पोस्टों में और सबसे बड़ा रील में, अश्लील जलील रीलों में लग जाते हो। तो जो ये सब चीज़ें हैं, इनसे मुक्ति पाओ, जलील चीज़ों से दूर रहो।
इस तरह की जो गंदी चीज़ें हैं, इनसे दूर रहो। मस्तिष्क विकृत हो जाएगा। मस्तिष्क अगर शुद्ध रहेगा तो बेटे आप बन सकते हो I S P C S बन सकते हो। कोई ताकत दुनिया की आपको रोक नहीं सकती बनने से, अगर केवल मस्तिष्क को कंसंट्रेटेड रखो। सूर्य की रोशनी को जब हम लेंस से कंसंट्रेट करते हैं तो कागज़ में आग लगा देती है वो रोशनी, कागज़ जल के भस्म हो जाता है। इसी तरह से जब हम अपनी शक्तियों को कंसंट्रेट करते हैं तो वो शक्तियाँ कंसंट्रेट होकर किसी भी करियर के लिए एकदम से जो है जागृत कर सकती हैं आपके मस्तिष्क को, आपके शरीर को जागृत कर सकती हैं, एकदम से जो है आपको उत्तिष्ठ अवस्था में ले आती हैं, जागृत अवस्था में ले आती हैं और आप पूरी तरह से काम में लग जाते हैं। और जब आप पूरी तरह काम में लग जाते हैं तो दुनिया कोई ताकत आपको विचलित नहीं कर सकती। मेरी बात मानिए और तैयारी करिए, जी जान लगाइए। मार्गदर्शन देने के लिए मैं हूँ यहाँ पर। मेरे पिछले वीडियो ज़रूर देखिए। वीडियो देखने के बाद उस वीडियो पर एक छोटा सा कमेंट ज़रूर करिए, जिससे मुझे लगे कि आपने वो वीडियो देखा है। कमेंट देखें, देखूँगा तभी तो पता चलेगा मुझे कि आपने पिछला वीडियो देखा है। इतना ज़रूर करिए तो मैं और अच्छी अच्छी बातें आपको बताता रहूँगा। God bless you.